एक तरफ जहां लोग गर्मी से परिशान हैं हर तरफ हाई तौबा मचा हुआ है वहीं दूसरी और पटना के राजा बजार इलाके में 4-5 दिनों में पानी नहीं आ रहा जिसके वज़ा से लोगों में हरकंप मचा हुआ है तप्ति गर्मी में लोगों को सबसे बड़ी समस्या पानी की हो रही है सोचिए बिहार की राजधानी पटना का ये हाल है तो बाकी जग होगा क्या ही कहना शेकपुरब बिन टोली के निवासियों को पानी को लेकर काफी समस्याएं उत्पन हो रही है लोगों का कहना है कि दूर दराज लाकों में पानी लेने के लिए जाना पड़ता है और वहाँ से पानी लेकर आते हैं तपती गर्मी में लोगों का प्यास बुझाने वाला पानी आज लोगों को नसीव नहीं हो रहा है लोगों की काफी समस्याएं हैं लोग कह रहे हैं कि ना हम सोचाले जा पा रहे हैं ना ही नहां पा रहे हैं जिसको लेकर लोगों में आक्रोश है लोगों का कहना है कि वार्ड नमबर आठ के वार्ड पारसत रीता रानी लोगों की समस्या नहीं सुन रही है लोग गुस्से में हैं और कह रहे हैं कि हमारे घर पर नल तो है लेकिन जल नहीं आ रहा तो पानी के लिए दूसरे जगह जाना पड़ता है। तो देखे बहुत दिक्कत है लोगों को पानी की समस्याएं हैं यहाँ पर जो पानी के लिए हकार मचा हुआ है पूरी तरीके से देख सकते हैं तश्वीरों में कि घर में नल लगा हुआ है कितने लोगों की संख्या है यहाँ पर करीब करीब हजारों से कम होगा है कहां से पानी नहीं चला है कितना दिन से नहीं चार दिन पानी नहीं आ रहा है यहां पर मोटर है कि इस जीवन आपन हो रहा है खाना कैसे बन रहा है लोग ना पानी यहां फुलेट इससे कई मांगते हैं कई मोटर से लाते हैं और कि आप खली नहाने का प्रूलम हो गया चार इस नहीं नहीं पाएं इस गर्मी में इस गर्मी में प्रमी में थार से खुलेटा क्या हुआ प्रूलम।